Back to my YouTube channel Yoneek Classes. आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल yoneek Classes में। तो जैसे कि मैंने आप सभी को कल कहा था और मैंने फ़र्क बताया था, क्या बताया था मैंने कि पोल साइंस करना चाहिए आपको इन छुट्टियों में अपनी, जो आपकी ये हॉलीडेज़ मिली है, एग्ज़ाम के बीच में गैप मिला, या हिंदी करनी चाहिए। तो उसको देखिए और उसमें मैंने ये बताया था कि आपको दोनों करने हैं और क्यों करने हैं उसका रीज़न अगर आपको जानना है तो वो देखना ज़रूरी है वो वीडियो, ठीक है। अब यहाँ पर जो है हम डिस्कस करेंगे कि अपना टाइम टेबल क्या होगा, यानी कि ये जो टाइम टेबल होगा ये बिल्कुल रियल होगा। ऐसा नहीं है कि मैं आपको कहूँगी एक दिन में सब कुछ कर लो, नहीं। मैं सारी चीज़ों को देखते हुए कौन सा चैप्टर इजी है कौन सा डिफिकल्ट है उसके अकॉर्डिंग मैंने टाइम टेबल बनाया है और बहुत हेल्पफुल रहेगा ये आप सभी के लिए टाइम टेबल। अब देखो यहाँ पर आप सभी के लिए हमें ये देखना, आज दस हो गई हमारी, ठीक है, तो दस से लेके सोलह तक आपके ये हैं, यानी कि सोलह को आपका हिंदी का एग्जाम है, सत्रह को आपका पोल साइंस का एग्जाम है। तो कैसे करें प्रिपरेशन? तो प्रिपरेशन करने के लिए आज दस तारीख है, दस से लेके पंद्रह दिन जो है आपके, पंद्रह दिन नहीं, दस से लेके पंद्रह तारीख तक आपके कितने डेज हो जाएंगे, आपके जो है छः दिन हो जाएंगे। अगर आज का जो दिन दस है तारीख, इसको भी गिना जाता है, इसको भी काउंट किया जाता है, तो छः दिन है। अब इन छः दिन में इतना सब कुछ कैसे करें, क्योंकि पोल साइंस की तैयारी अगर अभी नहीं की तो फिर आपका आधा दिन होगा, यानी कि सिक्सटीन को एग्जाम देकर आओगे, नेक्स्ट डे आपका पोल साइंस का एग्जाम है तो कैसे दोगे, नहीं दे पाओगे। तो फिर क्या होगा, आपकी प्रिपरेशन जो होगी वेस्ट चले जाएगी, चाहे आपने पूरे साल कैसे भी तैयारी की हो। और ये वीडियो उन सभी बच्चों के लिए भी है जिन्होंने स्टार्टिंग से प्रिपरेशन नहीं की है, और जिन्होंने की है उनके लिए तो बिल्कुल ही है ये वीडियो। तो चलिए देखते हैं। देखो इतना कम टाइम है और दो सब्जेक्ट हैं आपके, पोल साइंस और हिंदी। यहाँ पर मैं इकोनॉमिक्स की बात नहीं कर रही हूँ, इकोनॉमिक्स का एग्ज़ाम पंद्रह, सोलह और फिर सत्रह को है। उनका अगर चाहते हैं इकोनॉमिक्स वाले स्टूडेंट कि उनके लिए टाइम टेबल बनाया जाए तो वो सभी मुझे कमेंट बॉक्स में बता देंगे और इसके अकॉर्डिंग आपका जो है बना दिया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखो, अब पोल साइंस की बात करूँ तो मैं यहाँ पर दोनों सब्जेक्ट आपको साथ में लेकर चल रहे हैं, यानी कि हिंदी भी और पोल साइंस भी, दोनों सब्जेक्ट्स एक दिन में आपको दोनों सब्जेक्ट्स कवर करने हैं अपने। पर कैसे कवर करने हैं चलिए देखते हैं। तो राजनीतिक जो विज्ञान यानी कि जो पोल साइंस है उसमें अगर मैं दस तारीख की बात करूं, आज के दिन की बात करूं, तो आज के दिन में आपको इसके दो चैप्टर कवर करने हैं। कौन से दो चैप्टर कह रही हूँ? हर बच्चे ने, चाहे वो कोई भी बच्चा हो, हर बच्चे ने स्टार्टिंग में शौक शौक में क्या किया होगा, फर्स्ट चैप्टर तो अपना कवर कर ही लेता है बच्चा। प्री बोर्ड भी हो चुके हैं आपके, तो ऐसा मैं नहीं मान सकती कि बच्चे ने आज तक बुक उठाकर देखी ही नहीं है। तो यानी कि फर्स्ट और सेकंड चैप्टर जो है आपका आ रहा है, किस में आ रहा है आपका पोल साइंस में, तो वो आपकी फर्स्ट बुक का फर्स्ट सेकंड चैप्टर, यानी कि फर्स्ट चैप्टर आपका शीत युद्ध का शीत युद्ध का दौर है और सेकंड जो चैप्टर है उसमें सोवियत संघ का पतन हो गया वो वाला। तो दोनों चैप्टर जो है एक साथ जुड़े हुए हैं, उनको आप बहुत अच्छे से कवर कर लो। पोल साइंस का ज़्यादातर सिलेबस सारा कवर हो चुका है, बस ये चैप्टर को छोड़कर ये चैप्टर भी आपको करवा दिया जाएगा। तो सारे के सारे चैप्टर्स की जो वीडियो की लिंक होगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी जाएगी, जाकर देख सकते हो आप। नोट्स के साथ कवर करवाया गया है, एनसीईआरटी को नहीं भी ओपन करोगे तो भी आपके क्या है, हमारे नोट्स जो हमने बनाए हुए हैं उससे बहुत हेल्प हो जाएगी। अब यहाँ पर आपको शीत युद्ध का जो दौर है और जो सोवियत संघ वाला चैप्टर है वो आपका आज कवर होना चाहिए पोल साइंस का, ठीक है। अब कैसे कवर करना है वो आपके हाथ में। कवर मतलब कवर, यानी कि आपको फर्स्ट और सेकंड चैप्टर ऐसा करना है कि अब आप सीधे इसकी रिवीजन करेंगे और रिवीजन टाइम आपका पंद्रह और सोलह है, ठीक है, सीधे रिवीजन करेंगे। यानी कि आपको ये नहीं करना कि कार्टून जो है बाद में कर लूँगा, ऐसे कर लूँगी, या फिर ये जो मैंने एक दो चीज़ें छोड़ दी है बाद में हो जाएगा, नहीं, बिल्कुल भी नहीं। आपको क्या करना है, अपने कार्टून वाले क्वेश्चन जो हैं, ASSERTION AND REASON वाले बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं पोल साइंस में, मैंने आप सभी के लिए दो पार्ट्स तो डाल ही चुकी हूँ मैं, अभिकथन और कारण वाले नहीं देखे हैं तो देख लेना, जो फतेह सीरीज है उसे मैंने करवाए हुए हैं, तो जाकर देख लेना, ठीक है। कथन और कारण वाले जो क्वेश्चन है वो कर लो इसमें से, यानी कि चैप्टर कवर करो पहले, चैप्टर अच्छे से आप, आपने याद करने वाली चीज़ें होती हैं इनमें, तो इंपॉर्टेंट चीज़ें आप याद करो, फिर उसके बाद एमसीक्यूज करके देखो। एमसीक्यूज करने के बाद आपको पूरी श्योरिटी हो जाएगी कि आपके दो चैप्टर कवर हो गए। देखो टाइम कम है तो उसके अकॉर्डिंग आपको मेहनत ज़्यादा करनी पड़ेगी, ऐसा नहीं है कि पूरे दिन नहीं कर पाएंगे। पूरे दिन में से अगर आप दो घंटे एक चैप्टर को, दो घंटे एक चैप्टर को भी देते हो और बीच में हिंदी कर लेते हो तो भी आपका क्या हो जाता है, सिलेबस कवर हो जाएगा। तो यानी कि अपने आप डिस्ट्रीब्यूट करना है आपको अपना टाइम की। मैं ये नहीं कहूँगी सुबह इतने बजे उठो, ये खाओ वो खाओ, फिर ये पढ़ने के लिए बैठो, फिर ऐसे सो जाओ, फिर पढ़ने के लिए बैठो, ऐसा नहीं बताऊँगी। अपने आप टाइम को मैनेज करना है आप सभी को, बड़े हो चुके हो। बस यहाँ पर यही बताऊंगी, आज के दिन में दो चैप्टर कवर होने चाहिए, मतलब कवर होने चाहिए। कल मैं आप सभी से पूछूंगी कि आप सभी ने अपना फर्स्ट और सेकंड चैप्टर कवर किया है या नहीं किया है, तो आप सभी तैयार रहना, ठीक है। अब जो इलेवेंथ जो आएगी हमारी डेट, यानी कि कल जो है, उसमें आपको चैप्टर नंबर जो सिक्स है, क्योंकि ये जो चैप्टर सिक्स है अपने आप में बहुत ज़्यादा नंबर जो है वो रखता है। जब नंबर को डिस्ट्रीब्यूशन किया गया है, आपका जो सिलेबस दिया गया है उसमें चैप्टर नंबर जो सिक्स है, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय इंटरनेशनल जो ऑर्गेनाइजेशन वगैरह है उनके बारे में बताया गया है, ये चैप्टर आपका अकेले बहुत ज़्यादा नंबर जो है वो ले रहा है। तो इसलिए इस चैप्टर को मैं पूरा एक दिन देने के लिए कह रही हूँ। इसके साथ हिंदी भी करेंगे, उसका भी बताऊंगी कैसे कैसे करना है, ठीक है। इसमें से ये जो चैप्टर है इसमें से बहुत सारे आपके जो कार्टून वाले क्वेश्चन होते हैं बहुत सारे आते हैं, और अभी कथन कारण वाले भी आते हैं, और नॉर्मली एमसीक्यूज भी आते हैं। तो इसलिए इस चैप्टर को घोट कर पी जाओ। आपको सारे चैप्टर ही घोट के पीने हैं, पर इस चैप्टर पर मैं पूरा पूरा एक दिन दे रही हूँ, तो इसका मतलब क्या है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है आप सभी के लिए, ठीक है।
वैसे तो मैंने आगे जितने भी हैं उनमें मैंने एक एक दिन ही दिया है, पर यहाँ पर इस चैप्टर पर ज़्यादा फोकस करना है आपको, बाकी चैप्टर्स भी करने हैं, ठीक है। फिर जो बारह होगी उसमें आपको सेकंड बुक, यहाँ पर आपकी फर्स्ट बुक फिनिश हो जाती है, आज और कल में फर्स्ट बुक फिनिश हो जाएगी आपकी। अब जो बारह तारीख है आपकी, अगर आज आज मैं आपका पूरा पूरा दो चैप्टर नहीं हो रहे हैं फर्स्ट और सेकंड, तो सेकंड चैप्टर का हाफ चैप्टर आज कर लो और हाफ चैप्टर कल कर लेना और फिर सिक्स चैप्टर कवर कर लेना। अगर इसके हिसाब से नहीं चलोगे तो आपका नहीं हो पाएगा। तो कुछ भी हो करना है मतलब करना है, ठीक है। अब ट्वेल्व जो होगा उसमें आपको सेकंड बुक का फर्स्ट चैप्टर कर लेना है अपना, जो स्वतंत्रता प्राप्ति वाला जो चैप्टर है। इसके बाद आपका इसमें से भी काफ़ी क्वेश्चंस आ जाते हैं, ठीक है। इसमें से कार्टून वाले क्वेश्चन भी आते हैं, कार्टून वाले क्वेश्चन मैं पहले करवा चुकी हूँ। देखो आपका पोल साइंस का सिलेबस पूरा कवर करवा चुकी हूँ, तो जाओ फटाफट देखो क्या देरी क्यों कर रहे हो। अब जो थर्टीन डेट होगी उसमें आपको जो थर्ड चैप्टर है आपका नियोजित अर्थव्यवस्था वाला, हम्म, तो वो जो चैप्टर है वो करना है, नियोजित अर्थव्यवस्था, ठीक है, इसको कवर करना है। फोर्टीन जो डेट होगी उसमें चैप्टर नंबर फोर जो विदेशी नीति है, भारतीय विदेशी नीति, वो कवर कर लेना। तो यहाँ से इस तरीके से आपका पोल साइंस का सिलेबस क्या है उन दिनों में कवर हो जाएगा। पंद्रह को और सोलह को, पंद्रह को थोड़ा सा जितने भी चैप्टर करे हैं उन सबको रिवाइज कर लेना। सोलह को एग्जाम देकर आते ही कोई रेस्ट वगैरह, अगर आधे एक घंटे का रेस्ट करो और फिर पढ़ना स्टार्ट कर दो। अपने प्रैक्टिस पेपर करके देखो, इसके साथ साथ जो और भी चीज़ें सैम्पल पेपर करो, प्री बोर्ड का सॉल्यूशन करो अपना, हम्म, अपने सारे चैप्टर्स की रिवीजन करो, कार्टून वगैरह देखो अच्छे से, और जैसे ही मैंने आपको बताया किस टाइप के कार्टून आते हैं वो देख लेना। और इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की अगर वीडियो कहोगे बनाने के लिए तो मैं बना दूंगी आपकी। वैसे तो आप सभी कह रहे हो, फिर भी देखते हैं, अगर आप सभी अभी कमेंट बॉक्स में मुझे बताओगे कि इंपॉर्टेंट टॉपिक की वीडियो बनानी चाहिए तो मैं बना दूंगी आप सभी के लिए, ठीक है। इस तरीके से पोल साइंस का सिलेबस तो कवर हो जाएगा। अब इसी तरीके से आपको क्या करना है, हिंदी का भी करना है, और हिंदी और पोल साइंस एक दिन में दोनों सब्जेक्ट करने हैं, तो ये ध्यान रखना है। स्क्रीनशॉट ले लो इसका और अपनी जो नोटबुक है उसमें नोट कर लेना। अब हिंदी की बात करूँ तो हिंदी में कैसे करोगे, हिंदी में दस तारीख यानी कि आज के दिन आपको क्या करना है, प्रेम घन की छाया स्मृति, इतना मुश्किल चैप्टर नहीं है, कुछ कॉमन चीज़ें उसमें से पूछी जाती है, मैंने MCQs करवाए हुए हैं, वो जो MCQs करवाए हुए हैं अगर कहूँ तो पूरे चैप्टर के MCQs जो है बहुत अच्छे से करवाए हुए हैं, ठीक है। घुमा फिरा कर पूछ लेंगे आपसे, मैंने बहुत सारी बातें अपने MCQs करवाते करवाते कवर कर दी हैं, तो इसलिए नॉर्मली रीडिंग करनी है आपको चैप्टर की, ठीक है, और उसके बाद MCQs कर लो। फिर उसके बाद जो है आपका जयशंकर प्रसाद के देवसेना और कार्नेलिया, अब ये क्या है, ये भी बहुत ईजी पोएम है, ऐसा कुछ खास डिफिकल्ट वर्ड्स वगैरह नहीं है आपकी बार की जो आपकी कविताएं हैं।
तो ये जो है इनको मैंने एक्सप्लेन कर रखा है, एक्सप्लेनेशन की वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी और साथ साथ MCQs भी करवाए हुए हैं, तो MCQs भी कर लो, तो इससे आपकी बहुत हेल्प हो जाएगी, ठीक है। अब देखो आपका इलेवन यानी कल के दिन आपको सुमिरनी के जो मन के हैं, यानी कि आपको पोल साइंस का अपना कल के दिन सिक्स चैप्टर करना है और सुमिरनी के जो मन के हैं ये इंपॉर्टेंट चैप्टर है, इसमें तीन भाग में डिवाइड किया गया है चैप्टर, बालक बच गया और ढेले चुन लो और एक और बीच में था मेरे को याद नहीं आ रहा। तो सुमिरनी के जो मन के है वो कर लो, इसमें से काफ़ी क्वेश्चन आते हैं आपके। और जो विष्णु खरे की एक कम कविता और सत्य है, अब यहाँ पर आप देखोगे, आप कहोगे मैम ये तो काफ़ी ज़्यादा सिलेबस हो गया हिंदी का, अगर हम देवसेना को अलग लें, कार्नेलिया को अलग लें, नहीं, अलग नहीं लेना है। क्यों? क्योंकि जयशंकर प्रसाद का ये पूरा का पूरा एक ही है, तो इसलिए एक करके ही चलना है। तो एक कम कविता इतनी बड़ी नहीं है, बस एक पैराग्राफ है, बस खत्म फिर, ठीक है। मतलब मूल जो बात है एकम कविता की वो आपको समझनी है। सत्य कविता थोड़ी सी बड़ी है, इसकी एक्सप्लेनेशन की वीडियो मैंने बहुत अच्छे से बनाई हुई है, MCQs की बनाई हुई है, तो जाओ देखो फटाफट किस बात की देरी है, ठीक है। अब जो ट्वेल्थ जो है आपके डेट, ट्वेल्थ डेट को आपको क्या करना है, पोल साइंस का आपका ट्वेल्थ डेट को फर्स्ट चैप्टर कवर कर लेना सेकंड बुक का, और विभिन्न जो माध्यम है यानी कि अभिव्यक्ति और माध्यम के दोनों चैप्टर्स जो है अपने कवर कर लेने हैं। विभिन्न माध्यमों के लिए लेखन और इसके साथ साथ कैसे बनती है कविता, तो कैसे बनती है कविता इतनी मुश्किल नहीं है, एक्सप्लेनेशन की वीडियो डाली हुई है। MCQs की कहोगे तो MCQs के लिए आऊँगी, विभिन्न माध्यमों के लिए जो लेखन है उसकी भी मैंने आप सभी के लिए एक्सप्लेनेशन के हैंड रिटन नोट से कवर करवाया हुआ है, तो उससे बाहर कुछ नहीं आने वाला, ठीक है, तो वो कवर कर लो। तो ये जो दो चैप्टर अपने कवर कर लिए हैं। अब ये मत सोचना MCQ आएंगे तो केवल MCQs करें, नहीं, आपको चैप्टर कवर करना, अपना पूरा पूरा समझना है। तो अगर समझ लिया तो उससे बाहर कहीं से कुछ भी नहीं आने वाला है। ये बात हो गई यहाँ पर क्लियर। अब जो थर्टीन वाली डेट होगी उसमें आपको सूरदास की झोपड़ी कवर करनी है अपनी हिंदी में, और इसके साथ साथ रघुवीर सहाय की जो वसंत आया और जो तोड़ो कविता, देखो तोड़ो कविता से बार बार क्वेश्चंस आ रहे हैं, बार बार पैराग्राफ देकर पूछा जा रहा है, क्योंकि थोड़ी सी डिफिकल्ट है आपकी कविता अगर कहूँ यहाँ पर, यानी कि आपको वैसे भी समझना है और कवि क्या कहना चाहता है, क्यों लिखी है ये कविता, उसके थ्रू भी समझना है, तो इसलिए थोड़ी सी इसमें थोड़ी डिफिकल्टी हो जाती है। क्वेश्चंस काफ़ी घुमा फिरा के पूछे जाते हैं तोड़ो कविता से। तो तोड़ो कविता वगैरह के सारे कविताओं के MCQs करवाए गए हैं, सारे चैप्टर्स के MCQs करवाए गए हैं, तो जाओ और देखो। अब यहाँ पर इस दिन आपको थर्टीन को जो आपकी पोल साइंस है उसमें नियोजित अर्थव्यवस्था का जो आपका चैप्टर है यानी कि सेकंड बुक का थर्ड चैप्टर है वो कवर कर लेना है हिंदी के साथ साथ, ठीक है। केवल सुनना नहीं है, कवर करना भी है। अगर आप खुद जो है अपने आप ये नहीं कहेंगे कि हमें कवर करना है या फिर आप कवर करने की बिल्कुल भी नहीं सोचेंगे तो बिल्कुल भी कवर नहीं होगा, और लास्ट टाइम में फिर क्या होगा, आप सभी परेशान होकर ऐसे बैठ जाएंगे। तो इससे बढ़िया अभी तैयारी करना शुरू कर दो, ठीक है।
टाइम वेस्ट नहीं करना है। अब देखो जो 14 वाली डेट है उसमें आपको क्या करना है, संवदिया जो है, संवदिया चैप्टर से काफ़ी क्वेश्चंस जो होते हैं, मेनली जो संवदिया क्वेश्चन आपका चैप्टर है एक बार रीड कर लेना, मेरे जो MCQs करवाए गए हैं वो कर लेना कवर, तो इससे क्या हो जाएगा आपका पूरा चैप्टर अच्छे से कवर हो जाएगा। मैंने जो MCQs जब भी मैं करवाती हूँ तो उसके साथ साथ बाकी सारी चीज़ें भी बताती हूँ चैप्टर्स की, तो जिससे चैप्टर आपका वैसे भी कवर हो जाता है। फिर भी मैं हमेशा सजेस्ट यही करती हूँ कि आपको एनसीईआरटी बुक भी रीड करनी चाहिए, ठीक है। अब जो है, अब आरोहण जो क-, ये है आपका चैप्टर सेकंड बुक का चैप्टर है, तो इसे कवर कर लेना। तो यहाँ पर मैंने एक इजी रखा है संवदिया, एक थोड़ा सा आपका लेंथी रखा है। इस तरीके से सूरदास की झोपड़ी थोड़ा सा लेंथी है, इसमें से काफ़ी क्वेश्चंस बनते हैं, छोटी छोटी बातें ध्यान रखनी होती है सूरदास की झोपड़ी में से। रघुवीर सहाय जो है आपका ईजी है, इसलिए मैंने ये रख दिया इसके साथ। तो इस तरीके से करना है आपको, ठीक है। अब जो 15 डेट होगी उस दिन हिंदी की रिवीजन करनी है आप सभी को। सारे जो आपके चैप्टर्स हैं, जो पोएम्स हैं, जो इंपॉर्टेंट बातें आपने नोट की होंगी साथ साथ में पढ़ते हुए, उन सबको क्या करना है, दोबारा से रिवाइज करना है। उसके बाद जो प्रैक्टिस पेपर होगा, जो मैं आप सभी के लिए डालूंगी अगर टाइम मिला तो, जो प्रैक्टिस पेपर होगा उस प्रैक्टिस पेपर को सोल्व करके देखना है, जिससे क्या होगा आप सभी को कॉन्फिडेंस लेवल आप सभी का बढ़ जाएगा, ठीक है। इसके साथ साथ मैं आप सभी लिए वीडियोस तो लाती रहूंगी और आप सभी रिवीजन करेंगे इस दिन 15 तारीख को पूरी रिवीजन होगी। ऐसा नहीं कि पूरा टाइम वेस्ट करना, नहीं। अगर कोई चैप्टर इनमें से मान लो कुछ रह भी गया तो उसको आप इस दिन कवर कर लोगे, ठीक है। तो हम यही मान के चलेंगे कि एक भी जो दिन है उसमें एक भी चैप्टर ऐसा नहीं होना चाहिए कि बच जाए, नहीं बचना चाहिए। साथ साथ में जैसे जैसे मैंने टाइम टेबल बताया वैसे वैसे फॉलो करना है। पूरा दिन होता है, पूरा दिन में अगर मैं मानूं कि 12 घंटे भी हैं आपके पास, तो उसमें से आप अगर 5 घंटे 6 घंटे भी पढ़ लेते हैं या फिर 8 घंटे भी पढ़ लेते हैं तो बहुत ज़्यादा होते हैं। तो पढ़ाई करनी है आप सभी को। अभी पढ़ोगे तो उम्र भर क्या करोगे, ऐश करोगे। अगर अभी ऐश कर ली इस टाइम पर तो उम्र भर फिर आप सभी जानते हो क्या होने वाला है, फिर तो आप सभी की ज़िंदगी बर्बाद हो जाएगी। तो इसलिए अभी से मेहनत करोगे तभी होगा, ठीक है। और हाँ, कुछ भी चीज़ इम्पॉसिबल नहीं होती है। अब सीबीएसई ने आप सभी का लगातार एग्जाम दे दिए हैं तो सोच कर डरना नहीं है, डर के आगे जीत होती है। ये कहीं ना कहीं बात बिल्कुल सच्ची है। अगर मन में अगर हम ठान लेते हैं कि हम क्या हैं, हम जीतेंगे, तो हम ज़रूर जीतेंगे। और अगर मन में पहले से यही ठान लिया कि हमसे नहीं हो पाएगा, तो चाहे बाहर से 100 जने आकर बोलें कि आपसे हो जाएगा, तब भी आपसे नहीं होगा। यानी कि मन के हारे हार है, मन के जीते जीत है। तो इन बातों को मेरी ध्यान रखना हमेशा, टाइम टेबल को फॉलो करना। कभी कोई दिक्कत आती है या फिर आप सभी का जो है डिप्रेशन, मतलब कि ये डिप्रेशन तो नहीं कहूँगी, अगर आप सभी पर कोई प्रेशर हो जाता है, कुछ अगर हो जाता है, मतलब कि अगर पढ़ते पढ़ते भी प्रेशर हो जाता है, कैसे होगा, क्या होगा, क्या नहीं होगा, इस तरीके से, तो अपने मन को 2 मिनट के लिए बिल्कुल शांत रखो और फिर पढ़ना स्टार्ट कर दो। पढ़ाई करनी है, पढ़ाई करते समय ऐसा नहीं होना चाहिए बुक ऑन कर रखी है और आसपास जो चीज़ें हो रही हैं उन पर ध्यान ज़्यादा है, या फिर आप सभी का माइंड कहीं और गया हुआ है, यानी कोई दूसरी बात सोच रहा है, तो ऐसी चीज़ों को पढ़ाई नहीं कहेंगे हम।
तो पढ़ाई पर फोकस करो पूरा पूरा। कोई दिक्कत होती है तो मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछो। इसके साथ साथ इंस्टाग्राम तो आप सभी के लिए है ही कि आप सभी मुझे बता सकते हैं कि क्या प्रॉब्लम है आपको, कहाँ पर क्या प्रॉब्लम है, आप मुझसे शेयर कर सकते हो। तो अब जो है हम मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए take care, bye bye, thank you so much.